हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो दोस्तों आज बना रहा हूँ मैं Pahadi aloo ke gutke. आप देख सकते हैं कितने बढ़िया और कितने लाजवाब बना रखे हैं। तो दोस्तों अगर आप भी इस स्टाइल में बनाना चाहते हैं Aloo ke gutke तो पूरी वीडियो को देखें। तो चलो दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने यहाँ पे पहाड़ी आलू लिए हैं, आप देख सकते हैं। और इनको सबसे पहले मैं बॉईल करूँगा। तो मैं एक पतीले में इनको अभी डाल दूँगा, आप देख सकते हैं दोस्तों। और इसमें पानी ऐड कर दूँगा। आप पानी अपने हिसाब से भी रख सकते हैं, पर लेकिन पूरे आलू को हमें पानी में डुबोना पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने पानी इसमें डाल दिया है। अब इसको मैं चूल्हे में चढ़ा दूँगा और इसमें ऊपर से ढक्कन रख दूँगा और इनको अच्छे से बॉईल करूँगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आलू हमारे बॉईल हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं हमारे ये आलू अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो चलो दोस्तों इसको हम निकाल देंगे और अच्छे से छील लेंगे। तो दोस्तों ये हमने आलू पूरे निकाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। तो चलो दोस्तों इनको वैसे हम छिलेंगे और वैसे हम तड़का मारना स्टार्ट करेंगे। तो ये मैंने चूल्हे में कढ़ाई रख दी है, आप देख सकते हैं। और इसको अच्छे से गर्म करेंगे और इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो दोस्तों हमें आलू में और सरसों का तेल ही डालना है, इससे हमारा क्या होगी, अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये मैंने डाला इसमें हल्का सा जीरा और थोड़ा से लाल मिर्च डाल दूँगा और इनको अच्छे से भून देंगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लिया है प्याज लिया है, टमाटर लिया है, धनिया लिया है और हरे लहसुन के पत्ते लिए हैं। तो दोस्तों अब डालेंगे हम ऑयल में प्याज और प्याज को अच्छे से भून देंगे। तो दोस्तों जो हमारी स्टाइल है ये पहाड़ी स्टाइल है, पहाड़ी तरीके से बना रहा हूँ मैं। प्याज को अच्छे से भून देंगे और आप देख सकते हैं पहले से हमारा प्याज काफ़ी अच्छा भुन गया है। तो इसमें ऐड करेंगे अब हम टमाटर बारीक कटा हुआ और इसको भी अच्छे से भून देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों पहले से हमारा टमाटर काफ़ी अच्छा हो गया है। इसमें मैंने ऐड किया एक छोटा चम्मच नमक और अच्छे से भून देंगे। तो दोस्तों मैंने आलू छील लिए हैं। अब आलू को हम अच्छे से काटेंगे और एक दो पीस मैश करेंगे। तो आप देख सकते हैं अभी हमारे आलू कट रहे हैं, कितने अच्छे बॉयल हो रखे हैं। और ये पहाड़ी आलू हैं दोस्तों, इनमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट होता है जो पहाड़ी आलू होते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे पूरे आलू काट दिए हैं और दो जो पीस मैंने दो रखे हैं इनको मैं करूँगा, इनको मैं प्रेस कर दूँगा चाकू की मदद से। और ये वाला भी मैंने प्रेस किया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे आलू तैयार हो गए हैं कट के। अब इन, अब इनको डालेंगे हम जो हमने जो ग्रेवी बनाई है। ध्यान रहे इस ग्रेवी में हमें पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो हमारे Aloo ke gutke अच्छे से नहीं बन पाएंगे। और ये हमने सारा आलू इसमें डाल दिया है। अब दोस्तों इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। ये लिया है मैंने मिक्स मसाले, इसमें हमारे सारे मसाले मिक्स हैं और थोड़ा सा और डाल दूंगा। अब इसमें डाला है मैंने आ, हरे लहसुन के पत्ते और ये डाला मैंने इसमें धनिया बारीक कटा हुआ और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों ये जो तरीका है ये पहाड़ी तरीका है, पहाड़ी स्टाइल में बना रहा हूँ मैं, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आलू को हमें अच्छे से भूनना है क्योंकि इससे हमारे मसाले भी पक जाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों कितनी अच्छी बनी है हमारे Aloo ke gutke, पहाड़ी आलू के गुटके। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया कलर आ रखा है। तो दोस्तों लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।